Hello friends, welcome to SSC Crackers और इस चैनल पे फिर से आपका बहुत बहुत स्वागत है। SSC MTS 2020 exam के लिए एक और इम्पॉर्टेंट टॉपिक है इस वीडियो में। जनवरी से लेकर अगस्त तक के बीच में जितने भी मोस्ट इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स हुए हैं वो हम लोग इस वीडियो में कवर करने वाले हैं। और आपको अच्छे से मालूम है कि अपॉइंटमेंट से एग्ज़ाम में क्वेश्चन आता है। और Current Affairs की बात करें, टोटल 25 क्वेश्चंस जो जीके का होता है आपका, इस 25 क्वेश्चंस में से 7 से 8 क्वेश्चन आपका Current Affairs का होगा, ठीक है। और इस 7 से 8 क्वेश्चन में एक क्वेश्चन आपका अपॉइंटमेंट्स का भी रहने वाला है। तो अभी जितने भी वीडियोस आएंगे वो किस पे रिलेटेड होंगे, तो यही जो 7 से 8 क्वेश्चन आता है कम से कम 9-10 टॉपिक में से Current Affairs का, तो अभी फ़िलहाल 3-4 दिन में उस टॉपिक को कंप्लीट करवा देंगे, ठीक है। स्टार्ट करें हम लोग इस इंपॉर्टेंट वीडियो को। और देखिए, इंग्लिश वालों के लिए यहाँ पर दिया है एक स्लाइड में, हिंदी वालों के लिए नेक्स्ट स्लाइड में, फिर इंग्लिश फिर हिंदी, ताकि हिंदी वाले ये नहीं बोले कि मेरे साथ ना इंसाफ़ी हुआ है। तो सबसे पहले हम देखेंगे कौन ऐसा इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट है फर्स्ट में। तो कौन है? Vice admiral S N Ghormade जो है, ये कौन है? ये अपॉइंटेड हुए हैं vice chief of naval staff. I know कि आप लोगों को इसमें से बहुत सारा चीज़ आता है, तो बहुत अच्छी बात है, मैं तो चाहता हूं कि आपको आए, लेकिन अगर आ रहा है तो रिवीजन पॉइंट ऑफ व्यू से इस वीडियो को आपको देखना चाहिए, ठीक है, रिवीजन पॉइंट ऑफ व्यू से। तो अगर एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए कि कौन बने हैं vice chief of naval staff, आप क्या बताएंगे? एस एन घोरमडे जो है ये होगा इसका correct answer. Next question, Deepak Das. ये दीपक दास कौन है? ये अपॉइंटेड हुए हैं as the controller general of accounts, ठीक है। अगर आप देखेंगे तो जनवरी से लेकर अगस्त तक के बीच में अगर अपॉइंटमेंट्स आप देखेंगे तो ये मोर देन 400 है। अब क्या 400 को कवर करना इस टाइम पे सही रहेगा? ऑब्वियसली बात है नहीं। तो इसीलिए जितने भी इसमें दिए हुए हैं ना, वो सब अपने आप में इंपॉर्टेंट है, जिसका पूछे जाने का चांसेस बहुत ज़्यादा है। इसीलिए ये पीडीएफ बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट आपका होने वाला है। एक भी ऐसा अनइम्पॉर्टेंट क्वेश्चन आपको देखने को नहीं मिलेगा इसमें, ठीक है। तो यहाँ कौन है? दीपक दास। दीपक दास जो हैं ये controller general of account account जो है, ठीक है, इस पद पर ये गए हैं दीपक दास। नेक्स्ट कौन है? गुइडो बेलिडो, ठीक है। गुइडो बेलिडो जो है ये कौन है? ये अपॉइंटेड हुए हैं as the prime minister of Peru, ठीक है। तो पेरू के प्रधानमंत्री कौन बने हैं? कौन बने हैं? तो गुइडो बेलिडो। नेक्स्ट हम देखते हैं जनरल मीन आंग हलिंग, ओके, ये कौन है? ये प्राइम मिनिस्टर बने हैं म्यांमार के। Okay, prime minister Myanmar. Next, justice V M Kanade, ये कौन है? ये अपॉइंटेड हुए हैं new Lokayukta of Maharashtra. New Lokayukta of Maharashtra कौन बने हैं? वी एम कनाडे। कोई दिक्कत यहाँ तक? नेक्स्ट देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट क्या है आपके सामने सिक्स में? मिनी आईपे, ये कौन है? ये अपॉइंटेड हुए हैं MD of life insurance corporation of India, L I C. L I C के एमडी कौन बने हैं? मिनी आईपे। नेक्स्ट है इब्राहिम राइसी। इब्राहिम राइसी कौन है? ये है प्रेसिडेंट ऑफ ईरान। ईरान के प्रेसिडेंट कौन है? इब्राहिम राइसी। नेक्स्ट है राजीव, राजीव गौबा। राजीव गौबा कौन है? ये हैं cabinet secretary of India, was extended by one year by the appointment committee of the cabinet. इनका जो कार्यकाल है वो एक साल के लिए बढ़ा दिया गया है। ये कौन है? Cabinet secretary of India. Next है रेखा शर्मा। रेखा शर्मा कौन है? ये chairperson of national commission for women है। इनका भी कार्यकाल तीन साल के लिए बढ़ा दिया गया। तो यहाँ पर जितना भी ये दिया हुआ है ये सब इंपॉर्टेंट है। मिनी आई पे ये कौन है? Life insurance corporation of India के एमडी। प्रेसिडेंट ऑफ ईरान कौन है? इब्राहिम राइसी। राजीव गौबा कौन है? ये कैबिनेट सेक्रेटरी ऑफ इंडिया है। रेखा शर्मा कौन है? तो नेशनल कमीशन फॉर वुमेन की ये चेयरपर्सन है। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग। नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन नंबर टेन, तो डॉक्टर दृष्टि बैनर्जी, ठीक है, दृष्टि नहीं धृति बैनर्जी। तो डॉक्टर धृति बैनर्जी ये कौन है? ये अपॉइंटेड हुई हैं as the director of the geological survey of India और ये फर्स्ट वोमेन है इस पद पर, ठीक है। She has become first women to be the director of geological survey of India. याद रहेगा आपको, इसका हेडक्वार्टर कहाँ है? कोलकाता में है। नेक्स्ट है मोहम्मद मोखबर, ठीक है, ये कौन है? ये first vice president of Iran है, ठीक है। मोहम्मद मोखबर जो हैं ये first vice president of Iran है। नेक्स्ट है नुपुर चतुर्वेदी। नुपुर चतुर्वेदी कौन है? ये अपॉइंटेड हुई हैं CEO of NPCI Bharat bill pay limited. अगर क्वेश्चन आ जाए NPCI Bharat bill pay limited के सीईओ कौन है, वो कौन है? नुपुर चतुर्वेदी।
नेक्स्ट है हाकंडे हिचिलेमा, ये कौन है? ये प्रेसिडेंट है जाम्बिया के, ठीक है। प्रेसिडेंट ऑफ जाम्बिया कौन है? कौन है? हाकंडे हिचिलेमा। नेक्स्ट है शांतिलाल जैन। शांतिलाल जैन कौन है? ये MD and CEO of Indian Bank. Indian Bank का कौन है MD and CEO? Shantilal Jain. Next है इस्माइल साबरी याकूब। इस्माइल साबरी याकूब ये कौन है? ये प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर ऑफ मलेशिया है। प्राइम मिनिस्टर ऑफ मलेशिया पूछ लिया जाए कौन है? इस्माइली साबरी याकूब। नेक्स्ट है नकुल चोपड़ा। नकुल चोपड़ा कौन है? नकुल चोपड़ा है CEO of Broadcast Audience Research Council, ठीक है। तो ब्रॉडकास्ट ऑडियंस रिसर्च काउंसिल के सीईओ कौन है? नकुल चोपड़ा। नेक्स्ट है संदीप बख्शी, ये कौन है? ये रीअपॉइंटेड हुए हैं MD and CEO of ICICI bank. Next है अजय कुमार। अजय कुमार कौन है? ये अपॉइंटेड हुए हैं एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर ऑफ आरबीआई। तो ये तो बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाएगा अगर क्वेश्चन आ जाए कि एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर ऑफ आरबीआई यानी कि रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया कौन है, तो अजय कुमार है। हितेंद्र दवे ये कौन है? ये हैं CEO of HSBC bank. HSBC bank के सीईओ कौन है? हितेंद्र देव। नेक्स्ट है सीईओ ऑफ नीति आयोग। नीति आयोग के सीईओ कौन है? अमिताभ कांत, ठीक है, अमिताभ कांत जो है सीईओ ऑफ नीति आयोग। नेक्स्ट है जस्टिस रवि विजय कुमार मलिमत, ये कौन है? ये हैं chief justice of Himachal Pradesh high court, ठीक है, chief justice of Himachal Pradesh high court. Next है एडवोकेट कल्याण नारायण भट्टाचार्य। तो कल्याण नारायण भट्टाचार्य ये कौन है? ये अपॉइंटेड हुए हैं न्यू लोकायुक्त ऑफ त्रिपुरा। अगर क्वेश्चन आ जाए कि लोकायुक्त ऑफ त्रिपुरा कौन है तो क्या होगा? कल्याण नारायण भट्टाचार्य, ठीक है, कोई दिक्कत? नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम लोग। विनय प्रकाश। विनय प्रकाश ये कौन है? ये अपॉइंटेड हुए हैं as resident grievance officer for India by Twitter. Next है श्याम श्रीनिवासन। श्याम श्रीनिवासन ये कौन है? ये रीअपॉइंटेड हुए हैं MD and CEO of Federal Bank.
ओके, नेक्स्ट है शेर बहादुर देउबा, ठीक है, ये कौन है? ये नेपाल के प्राइम मिनिस्टर बने हैं, तो ये इंपॉर्टेंट हो जाएगा, नेबरिंग कंट्री है, इसके प्राइम मिनिस्टर कोई बने हैं, वो याद करना बहुत ज़रूरी है। तो कौन है? शेर बहादुर देउबा। नेक्स्ट है मुख्तार अब्बास नकवी, इनका नाम आपने सुना होगा, टीवी पे आते रहते हैं। तो मुख्तार अब्बास नकवी ये कौन है? ये अपॉइंटेड हुए हैं deputy leader of the house in the Rajya Sabha, ठीक है, deputy leader of the house in the Rajya Sabha कौन है? मुख्तार अब्बास नकवी। नेक्स्ट है रश्मि रंजन दास। रश्मि रंजन दास ये कौन है? Joint secretary of the finance ministry, ठीक है। नेक्स्ट है राकेश अस्थाना, ये कौन है? ये अपॉइंटेड हुए हैं कमिश्नर ऑफ दिल्ली पुलिस। अगर आपसे कोई पूछ ले कि कमिश्नर ऑफ दिल्ली पुलिस कौन है, तो राकेश अस्थाना, ठीक है। नेक्स्ट है फाम मिन्ह चिन्ह, ये कौन है? ये री इलेक्टेड हुए हैं prime minister of Vietnam. Next है जे बी महापात्रा, ये कौन है? ये इनको एडिशनल चार्ज मिला है चेयरमैन ऑफ सीबीडीटी का, यानी कि central board of direct taxes, ठीक है, जे बी मोहपात्रा। नेक्स्ट देखते हैं हम लोग कुलदीप सिंह। कुलदीप सिंह कौन है? कुलदीप सिंह हैं, इनको एडिशनल चार्ज दिया गया है DG of national investigation agency, ठीक है, नेशनल इन्वेस्टिगेशन एजेंसी एनआईए, ठीक है। तो एनआईए का एडिशनल चार्ज किसे दिया गया है? कुलदीप सिंह को दिया गया है। नेक्स्ट है टीवी नरेंद्रन। टीवी नरेंद्रन ये कौन है? ये अपॉइंटेड हुए हैं president of confederation of Indian industry. कौन? टीवी नरेंद्रन, ठीक है। नेक्स्ट कौन सा है आपका? इसहाक हर्ज़ोग, ठीक है, हर्जोग ये कौन है? ये अपॉइंटेड हुए हैं प्रेसिडेंट ऑफ इजराइल। तो आई से हो गया इजराइल, आई से हो गया आइजैक, ठीक है, इशाक, इशाक। नेक्स्ट है आपका वाइस एडमिरल रवनीत सिंह। तो वाइस एडमिरल रवनीत सिंह ये कौन है? ये अपॉइंटेड हुए हैं as deputy chief of naval staff. Deputy chief of naval staff ये कौन अपॉइंटेड हुए हैं? तो vice admiral Ravneet Singh. Next है justice A K Mishra. Justice A K Mishra ये कौन है? ये अपॉइंटेड हुए हैं as chairperson of the national human right commission. तो चेयरपर्सन कौन है नेशनल ह्यूमन राइट कमीशन का? तो जस्टिस ए के मिश्रा।
नेक्स्ट है डॉक्टर पैट्रिक अमोत, ये कौन है? ये चेयरमैन है of the W H O executive board के, ठीक है। W H O executive board के चेयरमैन कौन है? डॉक्टर पैट्रिक अमोत। नेक्स्ट देखते हैं, नेक्स्ट कौन सा है? आदर पूनावाला, ठीक है, ये कौन है? ये अपॉइंटेड हुए हैं as chairman of Magma Fincorp, ठीक है। नेक्स्ट है air marshal Vivek Ram Chaudhari. Air marshal Vivek Ram Chaudhari ये कौन है? ये अपॉइंटेड हुए हैं vice chief of air staff. Vice chief of air staff कौन है? Air marshal Vivek Ram Chaudhari. Next है हितेंद्र दाव, ये कौन है? ये हैं CEO of HSBC bank के। नेक्स्ट है अब्दुल्ला शाहिद। अब्दुल्ला शाहिद ये कौन है? ये हैं president of the 76th session of the United Nations General Assembly. तो 76th सेशन जो है यूनाइटेड नेशंस जनरल असेंबली के प्रेसिडेंट कौन है? तो अब्दुल्ला शाहिद। अनूप चंद्र पांडे, अनूप चंद्र पांडे ये कौन है? ये अपॉइंटेड हुए हैं as election commissioner by union government for the tenure of 3 years. He has replace Sunil Arora. तो सुनील अरोड़ा जो कि पहले थे, अब उनके जगह पे कौन आ गए हैं? अनूप चंद्र पांडे। ये तो स्टार मार्क है, क्वेश्चन आ रहा है एग्जाम में। नेक्स्ट है चंद्रशेखर घोष। चंद्रशेखर घोष ये कौन है? बंधन बैंक के MD and CEO. Chandrashekhar Ghosh कौन है? MD and CEO of Bandhan bank. Next है सत्य नाडेला, ये कौन है? Microsoft corporation appointed CEO Satya Nadella to be their chairman. तो माइक्रोसॉफ्ट कॉरपोरेशन के सीईओ कौन है? सत्य नाडेला। नेक्स्ट कौन है? एम के जैन। एम के जैन कौन है? ये रीअपॉइंटेड हुए हैं deputy governor of Reserve Bank of India के, ठीक है। ये भी स्टार मार्क क्वेश्चन है। और एक इंपॉर्टेंट बात, जितने भी अभी नए गवर्नर्स आए हैं, जितने भी नए सीएम आए हैं, ठीक है, इस पे रिलेटेड एक वीडियो अलग से बनाएंगे, ठीक है। जितने भी स्टेट्स हैं, यूनियन टेरिटरीज हैं, उसके सीएम, ठीक है, गवर्नर, फिर से आपका जितने भी लेफ्टिनेंट गवर्नर हैं, ठीक है, डिफेंस, ये सब का एक सेपरेट वीडियो बनाएंगे, उसमें कवर करेंगे। इसीलिए इस अपॉइंटमेंट में चीफ मिनिस्टर और गवर्नर्स को बहुत कम लिए हैं, ठीक है, उसका अलग वीडियो बनेगा।
तो फिलहाल यहाँ क्या देख रहे थे हम लोग, एम के जैन को। एम के जैन कौन है? ये डेप्यूटी गवर्नर है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया के। रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का हेड क्वार्टर कहाँ है? Mumbai. Reserve bank of India के गवर्नर कौन है? शक्तिकांत दास। आपको अच्छे से मालूम है कि एक होता है गवर्नर और चार होता है डेप्यूटी गवर्नर। तो डेप्यूटी गवर्नर एक तो हो गए माइकल पात्रा, एम के जैन, राबी शंकर और एम राजेश्वर राव। नेक्स्ट कौन सा है आपका? स्फूर्ति प्रिया। ये कौन है? ये कौन है? तो Facebook has appointed Sphoorti Priya as its governance officer for India. Next M R Kumar. M R Kumar कौन है? देखिए एम आर कुमार का जो टेन्योर है वो एक साल के लिए और बढ़ा दिया गया है चेयरमैन के रूप में। तो अगर आपसे पूछ ले चेयरमैन ऑफ एल आई सी कौन होगा? M R Kumar. Headquarter कहाँ है एल आई सी का? मुंबई में है। कब ये एस्टेब्लिश्ड हुआ था, फाउंडेड? 1956 में। नेक्स्ट है नीरज बजाज। नीरज बजाज कौन है? तो ये चेयरमैन है बजाज ऑटो के। तो बजाज और बजाज यहाँ दिया है, तो बजाज ऑटो के कौन है? Neeraj Bajaj. Fourth deputy governor of RBI T Ravi Shankar. Next है अरुण कुमार सिंह। अरुण कुमार सिंह ये कौन है? ये अपॉइंटेड हुए हैं as CMD of Bharat Petroleum Corporation Limited. ठीक है, अगर क्वेश्चन आ जाए भारत पेट्रोलियम कॉरपोरेशन लिमिटेड के सीएमडी कौन है, तो अरुण कुमार सिंह हैं। रमेश पोवार ये कौन है? ये हैं head coach of the Indian women's cricket team. ठीक है, हेड कोच है वुमेन्स क्रिकेट टीम के, ये हेड कोच है रमेश पवार। बीसीसीआई का हेड क्वार्टर कहाँ है? मुंबई में। और प्रेसिडेंट ऑफ बीसीसीआई कौन है? सौरव गांगुली। नेक्स्ट है गुंजन शाह। ये कौन है? ये अपॉइंटेड हुए हैं CEO of Bata India. Bata India के सीईओ कौन है? गुंजन शाह। ठीक है, नेक्स्ट हम लोग देखते हैं सुशील चंद्रा। ये कौन है? ये अपॉइंटेड हुए हैं as chief election commissioner of India. ठीक है, सुशील चंद्रा। चलिए, तो यहाँ हो गया सुशील चंद्रा जो हो गए, ये अपॉइंटेड हुए हैं chief election commissioner of India. Next है हिमंत विश्वास बिस्वा शर्मा। ये कौन है? हिमंत बिस्वा शर्मा कौन है? ये इलेक्टेड हुए हैं of the badminton world federation. ठीक है, इसके प्रेसिडेंट। नेक्स्ट है नरेंद्र बत्रा। ये कौन है? ये हैं, ये री इलेक्टेड हुए हैं president of international hockey federation के। तो इंटरनेशनल हॉकी फेडरेशन के प्रेसिडेंट कौन है? नरेंद्र बत्रा। नेक्स्ट है सुबोध कुमार जायसवाल। सुबोध कुमार जायसवाल ये कौन है?
ये हैं director of the Central Bureau of Investigation. ठीक है, सीबीआई के डायरेक्टर कौन है? सुबोध कुमार जायसवाल। सुबोध कुमार जायसवाल कौन है? तो ये हैं director of Central Bureau of Investigation. Jagjit Pawadia ये कौन है? ये प्रेसिडेंट हैं इंटरनेशनल नारकोटिक्स कंट्रोल बोर्ड के। इंटरनेशनल नारकोटिक्स कंट्रोल बोर्ड के प्रेसिडेंट कौन है? जगजीत पवाडिया। तो इस तरीके से इंपॉर्टेंट अपॉइंटमेंट्स इसमें आपका कवर हुआ है। और इसमें जो है जितने भी लेटेस्ट गवर्नर्स बने हैं, चीफ मिनिस्टर बने हैं, इसको हम यहाँ पर कंसिडर नहीं किए हैं। क्यों? इसके लिए अलग से सेपरेट बनाएंगे। बहुत सारे ब्रांड एम्बेसडर भी अपॉइंटेड हुए हैं, उसका भी अलग से वीडियो बनेगा, ठीक है ना। तो फिलहाल अभी कह तो दिए कि सात से आठ क्वेश्चन एमटीएस में आता है और दस टॉपिक में से आता है, और अभी फिर से रिवीजन आपका आने वाले तीन चार दिन में कंप्लीट हो जाएगा। तो कैसा लगा आपको सेशन? आपको लगा कि यह सेशन आपके लिए इम्पोर्टेंट था तो लाइक करके ही जाना है। मिलेंगे आपसे नेक्स्ट टॉपिक में। पीडीएफ नीचे दिया हुआ है और प्लेलिस्ट एमटीएस का अलग से बन चुका है, उसको भी आप देख सकते हैं। प्लेलिस्ट में बहुत सारा वीडियो वहाँ पे बना कर डाले हैं। तो मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए ऑल द बेस्ट.